कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन विन रहत योदाज, थोड़े थोड़े सब दुखी, बस सुखी राम के दाज। दीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी, राजा कहे महाराजा सुखी, महाराजा कहे सुख इंद्र को भारी देवताओं में भी बहुत सारे देवता ऐसे थे, जो इंसिक्योर रहते थे, सबसे जाधा इंद्र, उसको अपनी गद्धी की पड़ी रहती थी, कुर्सी की पड़ी रहती थी, और आज भारत में भी कुर्सी की पड़ी होई है, विकास हो या ना हो, देश डवलप हो या ना ह इसलिए संतों ने का इंद्र कहे चतुरानन को सुख ब्रह्मा कहे सुख विश्णों को भारी तुल सिदा सविचार कहे हरी भजन बिना सवजीव दुखारी हरी भजन के विना भईया हर जीव दुखी है बापु गंगादाश जी महाराज के बारी में जितना मैंने सुना उनके जिनोंने उनका दर्शन किया था तो ऐसे ऐसे बापु जी के जीवन का समय है कि उनके पास सच में वर्ट्स नहीं होते है उस चीज़ को एक्स्प्रीन करने के लिए और मुझे लगता है ऐसी बातों को एक्स्प्रीन करना भी नहीं चाहिए अगर किसी को रू बरू आज भी दर्शन होता है तो अगर अच्छा सच्छा भबत होगा तो वो बताएगा नहीं किसी को और यहां ऐसे ऐसे भक्त हैं जोनों ने रू बरू आज भी उनका दर्शन किया है मैं तो अब दो साल से जोड़ी हूँ लास्ट येर और अब ऐसे ऐसे चमतकार हुए हैं आप सब ने उनको देखा यहां कितनी माताएं हैं किसी इने माताजी ने देखा था बापुजी को अरे बहुत बड़ी आप बड़ी भागशाली हो आप सभी को मेरा प्रणावी है वो भी भागशाली है जोनों ने दर्शन किया एक ऐसे फकीर जिनके कहने मात्र मैं नाम नहीं लोगी उनका जो गुरू ने कह दिया वो पत्थर की लकीर हो गया जो बापुजी ने कह दिया ये करना है तो यही करके सब को छोड़ दिया वो हमारे इस पांडल में बैटे एक सच्चा सिश्चना वही है जो गुरु ने कह दिया उसके लिए पत्थर की लकीर हो गया आज हमें तो अपने गुरु तो बना लिये पर हमें विश्वास नहीं है आजकल समय देखो कल्यूग भी है तो गुरु भी आजकल के तो अब ज्यादा बोलना ठीक नहीं होगा पर वो ऐसे फकीर थे देखो जो बड़े-बड़े संत है ना जो बहुत उचे जो बहुत ही वो संसार से दूरी बना के रखते हैं वो नहीं चाहें कि लोग उने जाने लोग उने पहंचाने आजकल तो बड़े-बड़े संतों को जैट पले स्क्योर्टी चाहिए अरे जो खुद की जान को बचा नहीं सकता हुग दूसरों को क्या बुलेगा बताओ तो आजकल समय थोड़ा है तो हमें थोड़े सावधानी रहनी पड़ेगी यहां इतने बड़े फकीर और क्या रहे केते हैं जादा तर मोन और बोलते भी होंगे तो जहां तक मुझे लगता है बहुत सुक्षम में बोलते होंगे और बड़े बड़े संतों को आपने देखा होगा बहुत छोटी सी लाइन में बहुत बड़ी वाद कह जाते हैं इसलिए बापु जी महराज की कृपा मैं तो यूक हूँ बरस तो रहे है ऐसे ही बरसती रहे आईए मेरे साथ मिलकर के प्यारा सा भजन गाईए बापु जी के दिवाने बैठे हैं एक बार प्रेम से बोलिए बापु गंगादास जी महराज की कुंभदास जी महराज की और आपको ये भजन आता भी होगा मैं तो पहली बार गा रही हूँ अगर आपको आता हो तो गालीजेगा तेरे नाम देवा पारी जगते विरले विरले तेरे नाम दे ओ तेरे नाम देवा पारी जगते विरले विरले तेरे हैंकी नहीं विरले विरले का मतलब क्या होता है बता हो बोलो कोई-कोई इसका मतलब हमें पता था हम आपको बुछ रहे थे हो तेरे नाम दे अच्छा एक बात बता हो क्या बोलेंगे व्यापारी की किया बोलेंगे वाप्यारी व्यापारी की में बोलते व्यापारी पंजावी में के यह बोलेंगे के हुए एक म System भूलो है अब हम जो बोल्गे आपको समझ में आ रहे हैं ना हमारेव फैन एक थूड़ी। खराव हे कि Hindi बढ़िया है, Sanskrit भी बढ़िया है, English भी बढ़िया है पर Punjabi में थोड़ा हाथ तंग है तो आप अपने इसाब से बोल ले ना तेरे नाम देव्या पारी जगदे विरले विरले जिनना जानते थो वारी जगदे जिनना जानते थो आज तो सब पापुजी की दिवाने बैठे आज ऐसा कोई ना हो जो थिरके ना थिरकना समझते हो, भंगडा तो समझते होगे, भंगडा नहीं करना उसके लिए जगे भी ज़्यादा चाहिए होती है, एक दूसरे में टकर लग जाएगी भंगडानी करना आपको जूमना है, आनंद लेना है, कौन-कौन जूमे करदे हो जाओ, खड़े हो जाओ, आज आपको सब को जूमाएंगे, आज आपको जूमना आता है, आज खड़े हो जबाज, खड़ी हो जाओ माताजी क्योंकि जिसने करी शरम उसके फूटे जिसने की शरम उसके फूटे तो करम थोड़ी फोड़ने है आनंद लीजी अरे जिस जिसको जूमना है वही खड़ी हो सब माताई कड़ी आईए ओ तेरे नाम दे व्यापारी जगदे विरले विरले तेरे नाम दे व्यापारी जगदे विरले विरले जिनना जानते थोवारी जगदे विरले विरले जिनना जानते थोवारी ओ तेरे नाम दे व्यापारी जगदे विरले विरले बाभुजी के दिवानी इधर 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 भी होने चीए मिटी मिड़ता लियां उठाइए दोन हाग उगसी दे कि अल आगे था इधर मॖँड़ एसा रंग चड़ा दे दाता उतर कदी ना जावे एसा रंग चड़ा दे दाता उतर कदी ना जावे मैं उड़दा तेरे सहारे जगते विरले विरले तेरे नाम दे व्यापारी जगते विरले विरले तेरे नाम दे व्यापारी जगते विरले विरले तेरे नाम दे व्यापारी जगते विरले विरले देखो भगवान ने दो दो हाथ दिये हैं, किसको दो दो हाथ दिये हैं, विल्कुल एकदम सीधे सीधे, और बापुजी के दिवाने, जितने भी यहां वेटे हैं, मिठी मिठी तालिया बजा करके, आनंद लीजी अपनी जगे पर ऐसा समय, पता नहीं फिर कम मिलें, मिठी मि नित खेर मंगा, नित खेर मंगा, सोणिया मैं तेरी दुआना कोई होर मंग दी, नित खेर मंगा, सोणिया मैं तेरी दुआना कोई होर मंग दी, तीरी पेराई चकीर होगे मीरी तीरी पेराई चकीर होगे मेरी, दुआना कोई होर मंग दी, नित खेर मंगा, नित खेर मंगा, सोणिया मैं तेरी दोआना कोई होर मंग दी ने पर ठैर बंदा सोड़्य मैं तेरी दोआना कोई होर मंग दी दोआना कोई होर मंग दी इतनी क्रिपा रहे मैं मेटी विच मिल जावा मैनू बकसी चर्णा धूल मैं मेटी विच मिल जावा मैनू बकसी चर्णा धूल कद होई ना साथों दूर जगते विरले विरले तेरे नाम दे ला पारी जगते विरले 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 विरल लाकुम जोर से गाती है पिछे वाली अरे पिछे वाली माताउं का वास आ री है गाओ तीरे नाम दे व्य उ ते रे नाम दे जिनہ जानत तो वारी जगदे विरले विरले जिनना जानते ते आप सब तो दिवाने हैं, अब उनको बनाना है, जो यहां है तो दिवाने वो भी, पर पता नहीं ऐसी कौन सी, लाइन है जो उनको रोक देती है, आप सब के रिष्टेदार तो होंगे, कुछ अच्छे होंगे और कुछ, कुछ अच्छे होंगे और कुछ, हां रिष्टेदार सब तरा के होते हैं, तो उनको भी लाइए, क्योंकि कहते हैं, जहां तक कथा की धोनी जाती है, जहां तक भगवान नाम की धोनी जाती है, वहां तक का एरिया, वहां तक का वातावरन पवित्र हो जाता है, तो जो नास्त आवाली जन तो बिली, बिली आवाली जैहो हर हर महावे प्रोड़ा दर्यायाते कर्म कमावो सवसंगतानू चर्णी लावो और हे ना ओ कदे होई न साथों दूर जगते विरले विरले तेरे नाम दे वापारी झगते विरले विरले जिन्हा जानते थोंवारी ओ जिनने जानते थोवारी जगते विरले विरले तेरे नाम दे व्या पारी जगते विरले विरले तेरे नाम दे व्या पारी जगते विरले विरले मुली बापु गंगा दाज सी महराज की श्री कुम्भ दाज सी महराज की इस तरहा बापु जी की संगत यहां विराजमान है यहीं बापु जी कृपा करते रहें हम सभी भगतों पर